Hello everyone, welcome back to my channel. उच्च शिक्षा की ओर प्रोत्साहित करने वाले छात्र छात्राओं को आत्मनिर्भर बनाने के लिए बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा आयोजित वर्ष 2020 में वार्षिक माध्यमिक परीक्षा उत्तीर्ण निम्नलिखित कोटि के छात्र छात्राओं को उनके सम्मुख अंकित योजनाओं का लाभ दिया जाएगा। तो बच्चों को जो छात्र छात्राएँ हैं उनको उच्च शिक्षा के लिए प्रोत्साहित करने के लिए, आत्मनिर्भर बनाने के लिए जो प्रोत्साहन राशि दी जाती है तो वो आप लोगों को किस तरह से मिलेगी, कैसे प्राप्त करें, इसके लिए वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। मुख्यमंत्री बालिका प्रोत्साहन योजना, मुख्यमंत्री विद्यार्थी प्रोत्साहन योजना, मुख्यमंत्री पिछड़ा वर्ग, अत्यंत पिछड़ा वर्ग मेधावृत्ति योजना एवं मुख्यमंत्री अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति मेधावृत्ति योजना हेतु बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा आयोजित वर्ष 2020 की वार्षिक माध्यमिक परीक्षा में प्रथम श्रेणी से उत्तीर्ण सभी कोटि के छात्र छात्राओं तथा अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति कोटि के द्वितीय श्रेणी के उत्तीर्ण छात्र छात्राओं को ऑनलाइन आवेदन, ठीक है। मतलब कुछ जो है कैटेगरी के, उसमें जो फ़र्स्ट डिवीज़न से पास है उनको और अनुसूचित जाति और जनजाति कोटि के द्वितीय श्रेणी से उत्तीर्ण छात्र छात्रा दोनों को, ठीक है, ये मिलेगा। तो कैसे आवेदन करना है? सबसे पहले है मुख्यमंत्री बालिका प्रोत्साहन। इसमें सामान्य वर्ग एवं बी सी टू वर्ग की बालिका, ठीक है, इसमें के लिए अर्हता मतलब किसको ये मिलेगा, तो इसके लिए प्रथम श्रेणी से मैट्रिक उत्तीर्ण होना जरूरी है। प्रोत्साहन राशि जो है दस हजार, ठीक है। मुख्यमंत्री बालिका प्रोत्साहन योजना इसको बोलते हैं, जिसमें सामान्य वर्ग और पिछड़ा वर्ग बी सी टू की बालिका, बालक को नहीं, बालिका को मिलेगा दस हजार, लेकिन उसके लिए प्रथम श्रेणी से मैट्रिक उत्तीर्ण होना चाहिए। सेकंड है मुख्यमंत्री विद्यार्थी प्रोत्साहन योजना, उच्च जाति अल्पसंख्यक सहित बालक, ठीक है, इसमें मुख्यमंत्री विद्यार्थी प्रोत्साहन में इसमें भी दस हजार मिलेगा, लेकिन इसके लिए अर्हता क्या है इसको देख लीजिए। प्रथम श्रेणी से मैट्रिक उत्तीर्ण होना चाहिए और आपके परिवार का जो आय है, जैसे आपके माता पिता का वार्षिक आय जो है वो डेढ़ लाख तक हो, उससे ऊपर नहीं होना चाहिए। उससे ऊपर अगर होगा तो आपको इसका लाभ नहीं मिलेगा। इसके बाद है मुख्यमंत्री पिछड़ा वर्ग मेधावृत्ति योजना। इसमें पिछड़ा वर्ग की कोटि के जो बालक हैं उनको ये मिलता है। इसके लिए भी प्रथम श्रेणी से मैट्रिक उत्तीर्ण होना जरूरी है और इसमें भी आय देखिएगा कि आपका जो वार्षिक आय है आपके परिवार का, आपके माता पिता का, वो डेढ़ लाख तक ही हो, डेढ़ लाख से ऊपर नहीं हो। तो मुख्यमंत्री पिछड़ा वर्ग मेधावृत्ति में भी दस हजार रुपये मिलता है।
चौथे नंबर पे है मुख्यमंत्री अत्यंत पिछड़ा वर्ग मेधावृत्ति योजना। इसमें अत्यंत पिछड़ा वर्ग के कोटि के बालिका और बालक दोनों को, इसमें लड़का और लड़की दोनों, इसके लिए भी मैट्रिक प्रथम श्रेणी से उत्तीर्ण होना जरूरी है। और इस, ये भी जो प्रोत्साहन राशि है सो दस हजार है। इसके बाद है मुख्यमंत्री अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति मेधावृत्ति योजना। इसमें अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति कोटि के बालिका और बालक दोनों को, अनुसूचित जाति के बालक हो या बालिका हो, दोनों को अगर आप प्रथम श्रेणी से उत्तीर्ण हैं तो आपको दस हज़ार मिलेगा और आप अगर द्वितीय श्रेणी से उत्तीर्ण हैं तो आपको आठ हज़ार मिलेगा। ठीक है, समझ गए? मतलब आप अनुसूचित जाति और जनजाति से हो, साथ में बालक बालिका दोनों के लिए है, तो जो फर्स्ट डिवीज़न से पास है उनको दस हज़ार और जो सेकेंड डिवीज़न से पास है उसको आठ हज़ार। अब ये आपको मिलेगा कैसे, इसके लिए आपको करना क्या होगा, इस चीज़ को भी हम लोग देख लेते हैं। उक्त योजनाओं के अंतर्गत राशि सीधे पात्र लाभुक के बैंक खाते में अंतरित की जाएगी। पात्र लाभुकों को ऑनलाइन प्रोत्साहन की राशि उनके बैंक खाते में एनआईसी द्वारा बनाए गए सॉफ्टवेयर के माध्यम से अंतरित किया जाना है। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति से वर्ष 2020 में वार्षिक माध्यमिक परीक्षा में प्रथम श्रेणी से उत्तीर्ण सभी कोटि के छात्र छात्राओं, द्वितीय श्रेणी से उत्तीर्ण अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति कोटि के छात्र छात्राओं का जिलावार एवं विद्यालयवार विवरण सॉफ्टवेयर में अपलोड कर दिया गया। ठीक है, तो आप जब एनआईसी के वेबसाइट पर जाएंगे तो वहाँ पे एक सॉफ्टवेयर बनाया गया है जो अपडेट है वहाँ पे जिलावार और विद्यालयवार, मतलब आप किस विद्यालय में पढ़ रहे थे, कहाँ से आप उत्तीर्ण किए हैं, वो विद्यालयवार भी और जिलावार भी जो है सॉफ्टवेयर अपलोड कर दिया गया है। ज्ञात हो कि बैंक खाता पात्र छात्र छात्राओं को अपने नाम से खुला हो और उनका खाता राष्ट्रीयकृत बैंक, मान्यता प्राप्त निजी बैंक अथवा इंडिया पोस्ट पेमेंट्स बैंक में संधारित हो एवं बिहार राज्य में अवस्थित हो। और एक और चीज़ इसमें है कि आपका जो बैंक अकाउंट हो वो आपके खुद के नाम से खुला हुआ होना चाहिए, मतलब गार्जियन का बैंक बैंक अकाउंट नहीं चलेगा। और साथ ही जो बैंक अकाउंट है वो खाता जो आपका है वो बिहार में ही होना चाहिए, बिहार से बाहर का नहीं होना चाहिए और किसी राष्ट्रीयकृत बैंक से ही होना चाहिए। नेक्स्ट है वांछित सूचनाएं एनआईसी के ऑनलाइन पोर्टल, पोर्टल देख लीजिए, इस पोर्टल को आप खोलेंगे, ठीक है, तो इसको खोलकर इंटरनेट के माध्यम से अंकित किया जा सकता है। पोर्टल पर लॉगिन करने के लिए वार्षिक माध्यमिक परीक्षा 2020 का पंजीयन संख्या के साथ जन्मतिथि अथवा कुल प्राप्तांक की आवश्यकता पड़ेगी। और जब आप इसको लॉगिन करेंगे तो उस समय आपको ज़रूरत किस किस चीज़ की पड़ेगी, पंजीयन संख्या जो रजिस्ट्रेशन रसीद होता है उसका काम पड़ेगा, आपका जो डेट ऑफ बर्थ है वो बताना पड़ेगा और साथ में आप कितना अंक प्राप्त किए हैं, क्योंकि अंक के आधार पे ही मिलना है। फर्स्ट डिवीज़न, सेकेंड डिवीज़न, मतलब अलग-अलग कैटेगरी के छात्रों के लिए अलग-अलग है, तो वो जो मार्क्स आपका है वो देना एकदम अनिवार्य है। नेक्स्ट है, पात्र छात्र छात्राओं को सूचित किया जाता है कि एनआईसी के द्वारा विकसित ऑनलाइन पोर्टल को खोलकर स्वयं से संबंधित सभी सूचनाओं की जांच कर ले कि अंकित सूचनाएं सही है अथवा नहीं। तो बच्चों को क्या करना है कि एनआईसी पर जो मैं बोली हूँ कि सॉफ्टवेयर विकसित किया गया, वहाँ पे आप जाएं, ऑनलाइन उस पोर्टल को खोलें और खोल कर वहाँ पे आपका जो, जो कुछ भी डाटा आपका दिया गया है उसको चेक कर ले, जांच कर ले ये जो सूचना है उसको कि आपका सही दिया गया है या नहीं। उक्त पोर्टल में लॉगिन करने के पश्चात रिक्त कॉलम में वांछित सूचनाओं यथा अपना बैंक नंबर, बैंक शाखा का नाम, आईएफएससी code, Aadhaar number, mobile number तथा सामान्य वर्ग के उच्च जाति के छात्र, अल्पसंख्यक सहित अन्य पिछड़ी जाति के छात्र जिसकी पारिवारिक आय डेढ़ लाख तक हो, संबंधित सूचना संबंधित आय प्रमाण पत्र पोर्टल पर अपलोड किया अपलोड किया जाना अनिवार्य है। और इसके लिए मैं बताई हूँ, मतलब कई चीज़ों में जो प्रोत्साहन योजना है उसमें आय प्रमाण पत्र अनिवार्य है, मतलब आय प्रमाण पत्र आपको लगाना होगा कि आपका जो पारिवारिक आय है वो डेढ़ लाख से अधिक नहीं है, तो आय पत्र ज़रूर बनवा ले और यहाँ पे उसको अपलोड करना है तो अपलोड कर ले। वैसे मैं कोशिश करूँगी कि पोर्टल खोल के मैं एक एक करके आप लोगों को बताऊँ भी कि कैसे इस पर वो होगा, मतलब कैसे सारा होगा। फिलहाल मैं आप लोगों को जानकारी दे देती हूँ। इसके बाद है, इंटरनेट के माध्यम से सूचनाओं को अंकित किए जाने के क्रम में सोशल डिस्टेंसिंग का अनुपालन करने पर विशेष ध्यान रखा जाए। प्रयास किया जाए कि जो सूचनाओं को अंकित किए जाने का कार्य निजी अथवा घरेलू मोबाइल, लैपटॉप, कंप्यूटर आदि के माध्यम से किया जाए। और जब आप वो कर रहे होंगे तो भीड़ नहीं लगाना है, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना है ताकि कोरोना के संक्रमण से आप बचे रहें। कोशिश करें कि घर पे लैपटॉप है, कंप्यूटर है, मोबाइल है तो उससे ही कर ले तो ज़्यादा सही रहेगा, क्योंकि कैफ़े वगैरह में बहुत ज़्यादा भीड़ होती है और इस टाइम पे जब ये होने लगेगा ना तो और ज़्यादा भीड़ लग जाएगी। नेक्स्ट है, किसी भी प्रकार की तकनीकी सहायता के लिए श्री आदर्श अभिषेक मोबाइल नंबर यहाँ दिया गया है, श्री राजकुमार मोबाइल नंबर एवं श्री कुमार इंद्रजीत मोबाइल नंबर, तीन मोबाइल नंबर दिया गया है, दूरभाष नंबर भी दिया गया है, ईमेल भी दिया गया है। इस पर आप सहयोग प्राप्त कर सकते हैं, मतलब किसी भी तरह का आपको अगर परेशानी आता है तो, और अगर नहीं परेशानी आता है, सब कुछ सही है तो फिर सही है। तो जो स्टूडेंट, जो बालक या बालिका 2020 में मैट्रिक उत्तीर्ण की है, चाहे वो फर्स्ट डिवीज़न से या सेकेंड डिवीज़न से, तो इस योजना का लाभ ले सकते हैं। बहुत अच्छी योजना है, उच्च शिक्षा में आपको बहुत ज़्यादा लाभ मिलेगा, इससे आगे पढ़ाई आप कंटिन्यू कर पाएंगे। जो गरीब तबके के छात्र हैं, जो पिछड़े हुए हैं, खासकर उन्हीं के लिए योजना बनाया गया है ताकि बच्चों को डायरेक्ट लाभ पहुंच सके और उनका पढ़ाई बीच में बाधित न हो।
तो उम्मीद है कि मैं जो यहाँ पे बताई हूँ आप लोगों को समझ में आया होगा। और अगर किसी भी तरह का कोई क्वेश्चन आप लोगों के मन में हो, कोई डाउट आप लोगों के मन में आ रहा हो, या अगर आप चाहते हो कि मैं इसको एक एक करके स्टेप बाय स्टेप करके दिखाऊं, तो आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। जब आपका, आप लोगों का ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट आएगा उसके बाद ही मैं ये कर पाऊँगी, क्योंकि एक दो कमेंट आने से मतलब टाइम टेकिंग होता है, थोड़ा सा बताने में बहुत अधिक टाइम लगता है। तो इस वजह से अगर ज़्यादातर लोगों को प्रॉब्लम होगी करने में, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का कमेंट आएगा मेरे पास, तो फिर मैं जो वीडियोस है सो बना दूंगी अलग से कि कैसे पूरा करना है, कैसे मतलब इसके लिए अप्लाई करना है। तो चलिए मिलती हूँ फिर आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। तो शिक्षक शिक्षा से रिलेटेड तमाम न्यूज़ को देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक करें, ताकि जब भी मेरा कोई भी नया वीडियो आए नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। वीडियो पसंद आया तो लाइक करें और हमारे साथ बने रहे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।